बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं 2 October 2022 का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 2 October 2022 दिन रविवार, अश्विन मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, सप्तमी तिथि रहेगी छः बजकर पंद्रह मिनट तक, फिर अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मूल नक्षत्र आज रहेगा। चंद्रमा धनु राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य कन्या राशि में विराजमान हैं। अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। जो भी शुभ काम करना है, महत्वपूर्ण काम करना है, अभिजीत मुहूर्त में करिएगा तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा सुबह चार बजकर अड़तीस मिनट से शाम को छः बजकर सात मिनट तक। राहु काल बहुत शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य ना करें। दिशा शूल है पश्चिम दिशा, तो पश्चिम दिशा की ओर आज लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं राशि चक्र। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा, परिवार से सहयोग प्राप्त होगा। लंबी दूरी की यात्रा से आज बचें। शुभ रंग मरून। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। वृष राशि। वृष राशि वालों को अचानक कोई अच्छी खबर मिलेगी। जीवन में सुख बढ़ेगा। कोई बड़ा काम करने की योजना बनेगी। शुभ रंग केसरिया। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मिथुन राशि। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। कार्य क्षेत्र में स्थिति और अच्छी होगी। धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। कर्क राशि। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। उधार लेन देन से बचना होगा। हर काम सोच समझकर करना होगा। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। सिंह राशि। आपकी योजनाएं सफल होंगी। परिवार में सुख बढ़ेगा। व्यापार आपका ठीक चलेगा। शुभ रंग ऑरेंज। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। कन्या राशि। प्रॉपर्टी खरीदने की योजना बनेगी। रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे। आपका मान सम्मान बढ़ेगा। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें।
तुला राशि। तुला राशि वालों का मन उत्साहित रहेगा। मित्रों से मुलाकात होगी। नई योजना बनाने का समय है। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को गुड़ दान करें। वृश्चिक राशि, धन लाभ के रास्ते बनेंगे। कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी। किसी बात को लेकर अड़े ना रहें। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। धनु राशि, मन की चिंता दूर होगी। धन लाभ का योग बन रहा है। कुछ नया करने की योजना बनेगी। शुभ रंग केसरिया। उपाय, चींटियों को गुड़ में आटा मिला करके खिलाएं। यानी आटा ले लें ज़्यादा और गुड़ ले लें थोड़ा कम, और गुड़ के छोटे-छोटे पीस करके आटे में मिला लें, फिर चींटियों को डालते हैं। मकर राशि। मकर राशि वालों को अपने खर्चे कंट्रोल में रखने होंगे। जीवन में सुख सुविधाओं की बढ़ोतरी होगी। विदेश से संबंधित काम में फायदा मिलेगा। शुभ रंग सी ग्रीन। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। कुंभ राशि, धन लाभ का योग है। करियर के मामले में सोच समझकर निर्णय लें। अपने मन की बात सबसे ना कहें। शुभ रंग नीला। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मीन राशि, किसी काम में आप व्यस्त रहेंगे। तरक्की के लिए नई योजना बनेगी। संतान से सुख मिलेगा। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।